फ्री सब्सक्राइब कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ रोज पाएँ ऑसम नॉलेज वीडियोस।
दोस्तों तो हम यहाँ पे आज के वीडियो में बात कर रहे हैं गूगल की और उसके डूडल की, यानी कि google doodle की और डूडल को बनाने वाले doodler की। जी हाँ, तो google doodle क्या होता है? जब आप गूगल की वेबसाइट पर जाते हो तो बहुत ही सिंपल होम पेज है। गूगल की सिंप्लिसिटी की वजह से ही लोग उसको यूज़ करते हैं। होम पेज पे आपको दिखता क्या है? पूरा वाइट पेज, एक गूगल का कलरफुल लोगो और नीचे सर्च बॉक्स जिसके ऊपर आप टपिया के जो भी सर्च करना है वो सर्च करते हो। गूगल का जो कलरफुल लोगो है, कई बार गूगल ये डिसाइड करता है कि उस ट्रेडिशनल टिपिकल कलरफुल लोगो को ना दिखा के उसी लोगो को किसी और डिज़ाइन में, किन्हीं और कलर्स को यूज़ करके दिखाता है। कई बार तो वो इंटरैक्टिव लोगो होता है। इंटरैक्टिव बोले तो वो उस पर आप क्लिक करके उसको उस, उस उससे इंटरैक्ट कर सकते हो। कई बार छोटा सा कोई गेम होता है जो आप उसी पेज पर रह के खेल सकते हो। कई बार एक छोटा सा एनिमेशन होता है या कई बार बस एक दूसरे डिज़ाइन में पिक्चर होती है। तो इन्हीं अलग तरीके के जो लोगोज़ के डिज़ाइन होते हैं, इनको google doodle बोलता है। इन डूडल्स को डिज़ाइन करने में बहुत मेहनत लगती है और ये कोई एवं ही डिज़ाइन नहीं होते, कोई ऐसे ही गूगल डिसीजन नहीं ले लेता कि चलो भाई आज हम लोगो नहीं दिखा के ये डिज़ाइन दिखाते हैं। इसके पीछे कोई ना कोई वजह होती है। जैसे कि किसी दिन जब आप उस डूडल को देखते हैं तो हो सकता है जब आप उस पर माउस होवर करते हैं, क्लिक करते हैं, तो आपको पता लग जाता है कि वो वजह क्या है। वो वजह हो सकती है कि हो सकता है कि उस पर्टिकुलर रीजन में जहाँ पे आप ये डूडल देख रहे हैं, ध्यान रखिएगा कि डूडल रीजन के हिसाब से अलग हो सकता है। मिसाल के तौर पे बहुत ही सीधा सा एग्जांपल दूं, 15 अगस्त को आप देखोगे इंडिया में, जब गूगल का इंडिया का होम पेज खोलोगे तो वो 15 अगस्त का डिज़ाइन दिखाएगा उस पर, और वही अमेरिका में अगर कोई गूगल का पेज सेम डे खोलेगा तो उसको शायद वो वहाँ पे ना दिखाए। अलग अलग रीजन के हिसाब से होम पेज का जो google doodle है वो अलग अलग हो सकता है। और ये क्रिएटिविटी होती है, क्रिएटिविटी है बहुत सारे लोगों की, इसमें मेहनत लगती है, डिज़ाइन लगता है, उनका आइडिया लगता है, जो वो इलुस्ट्रेट जो करना चाहते हैं वो अपने आइडिया से वो लगता है। और उस लोगों के थ्रू, उस डूडल के थ्रू गूगल रिप्रेजेंट करता है उस स्पेशल दिन पे। हो सकता है उस दिन किसी का जन्मदिन हो, किसी की डेथ एनिवर्सरी हो, किसी बड़े आदमी की, या हो सकता है कोई स्पेशल इवेंट हो। जैसे मैंने 15 अगस्त का एग्जांपल दिया, किसी भी कंट्री में हर कंट्री का इंडिपेंडेंस डे होता है, हर कंट्री के अलग अलग फेस्टिवल्स होते हैं। तो कोई भी स्पेशल इवेंट, कोई बड़ी सेलिब्रिटी, कोई स्पेशल ओकेजन किसी बड़े आदमी के साथ जुड़ा हुआ, तो इन इवेंट को डेपिक्ट करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए ज़्यादातर google doodle का यूज़ होता है।
पहले गूगल रेयरली ओकेजनली ये करता था, लेकिन आजकल आए दिन ये करता रहता है। रीजनली कोई भी बड़ा इवेंट होता है तो गूगल डूडल का यूज़ करके उस चीज़ को ऑनर किया जाता है, ठीक है, क्योंकि गूगल उस कंट्री में बिजनेस कर रहा है, उस कंट्री के लोगों के साथ आ, अपना अपना बिजनेस कर रहा है, लोग उसको यूज़ कर रहे हैं, गूगल को प्यार कर रहे हैं, तो ये गूगल का एक अपना तरीका है उस कंट्री के साथ और ज़्यादा एंगेज होने का। जैसे कि हम गूगल एक अमेरिकन प्रोडक्ट है, लेकिन हम इंडिया में गूगल यूज़ करते हैं, पंद्रह अगस्त को हमको दिखता है गूगल का लोगो चेंज ट्राई कलर में, तो हमें कुछ अपना सा अपन फील होता है। तो इससे एक ब्रांड के साथ कनेक्शन बढ़ता है, right. So just another measure by one big short company to interact and engage more with its users. अब बात करते हैं कि गूगल doodler कौन होते हैं। बड़ी सिंपल सी बात है, आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि भाई कि गूगल डूडल है तो जो डूडल को बनाए वो doodler है, बिल्कुल सही सोच। तो एक पूरी की पूरी टीम लगती है एक गूगल डूडल को बनाने में। बहुत ज़्यादा एडवांस प्लानिंग के थ्रू ये काम किया जाता है। ऐसा नहीं है कि शाम को एक डिज़ाइन बना और अगली सुबह लग गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। बहुत ही पहले से इसकी एडवांस प्लानिंग होती है। एक गूगल डूडल एक विजुअल पीस ऑफ आर्ट है, राइट, एक डिज़ाइन ही तो है। तो ऑब्वियस सी बात है उसके लिए किसी में क्या काबिलियत होनी चाहिए, स्किल सेट क्या होना चाहिए। एक प्रोडक्ट ग्राफिक डिज़ाइनर, एक इलस्ट्रेटर, स्टोरी टेलर, राइट, ये सब लोग लगते हैं। एक एनिमेटर, क्योंकि कई बार वो डूडल, बल्कि ज़्यादातर आजकल एनिमेटेड होता है, तो एक एनिमेटर। इस तरीके का अगर आपका स्किल सेट है तो दैट मीन्स आपके बहुत अच्छे चांसेस हैं अप्लाई करने के, right. The person obviously has to be a very good communicator to be able to work in a company like Google. तो क्या आप बन सकते हो गूगल doodler? अगर आप चाहो तो आपके विजिटिंग कार्ड पे भी आप doodler लिखवा सकते हो। ये सुनने में थोड़ा फनी कर, फनी साउंड करता है, लेकिन गूगल में वर्ल्ड वाइड एक बहुत ही प्रोमिनेंट रोल अब ये बन गया है। तो बाकायदा doodler के टाइटल के ऊपर इसकी हायरिंग होती है। आ, आप अपने टाइटल से, अपने प्रोफेशन से ग्राफिक डिज़ाइनर हो सकते हो, इलस्ट्रेटर हो सकते हो, लेकिन गूगल में अगर आप इस प्रोफाइल के लिए हायर किए जाते हो तो आपको बाकायदा doodler ही बोला जा सकता है। आप अपने विजिटिंग कार्ड पे गूगल doodler लिखवा सकते हो and you will be recognise by that position. लगता क्या है? Just a creative mind. तो ये सारे स्किल सेट्स जो मैंने आपको बताया, इसके अलावा a creative mind is very important, कि गूगल में क्रिएटिव लोगों की बहुत इज्जत होती है, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं उनके लिए। तो ये जो प्रोफाइल है, इस प्रोफाइल पे हालांकि गूगल ऑफिशियली मेंशन नहीं करता है जॉब पोर्टल्स पे कि एक doodler की क्या सैलरी होती है, किस सैलरी रेंज पे वो हायरिंग करता है, लेकिन अगर आप थोड़ी सी रिसर्च करेंगे तो ग्लास डोर के थ्रू ही पता लग जाएगा कि एक प्रोडक्ट डिज़ाइनर, एक ग्राफिक डिज़ाइनर, एक इलस्ट्रेटर की जो रेंज होती है वो 80 to 90 K per annum dollars, 80 to 90 K dollars per annum इसके आसपास होती है। तो ये यूएस का रेट है, अब बाकी कंट्रीज़ में आप इसी हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो। तो क्या अगर आप गूगल में काम करते हो तभी गूगल के लिए डूडल बना सकते हो? ऐसा नहीं है, क्योंकि ये एक आर्ट है। जो लोग गूगल में नहीं है उनको भी आइडिया आ सकता है, वो भी अपने आइडियाज़ दे सकते हैं कि भाई गूगल में क्या एक नया डूडल दिखाना चाहिए किसी एक पर्टिकुलर इवेंट के लिए। गूगल इसके लिए ईयरली इवेंट भी चलाता है। सो हर साल एक प्रोग्राम होता है, लेकिन वो जो कॉन्टेस्ट होता है वो स्कूल के बच्चों के लिए होता है। उनको एक अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि आप और ग्रेड वाइज अलग अलग ग्रेड्स के लिए आ, एक थीम बेस्ड आप डूडल बनाइए, सबमिट कीजिए, और अगर स्टूडेंट्स उसमें जीत जाते हैं तो गूगल के थ्रू उनको बहुत सारे बहुत सारे अवार्ड्स हैं, गूगल के प्रोडक्ट्स हैं, स्पॉन्सरशिप तक भी गूगल के थ्रू मिलती है। तो ये काफ़ी अच्छा कॉन्टेस्ट है। आपको स्कूल का बच्चा होने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको डूडल बनाना है। अगर आप चाहें तो अपने आइडियाज़ वैसे भी गूगल को सबमिट कर सकते हैं। मैंने नीचे लिंक दिया है, आ, आपको उसका थोड़ा सा क्रेडिट मिलेगा, लेकिन ज़्यादातर ये होता है कि वो एक इलस्ट्रेटर पिक कर लेता है अगर आपका आइडिया शॉर्टलिस्ट होता है, और फिर वहाँ से वो उसको आगे बढ़ा के उसको थोड़ा बहुत एडिट करके टच दे के, अपना टच दे के, अगर उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करनी है वो करके फिर वो गूगल पब्लिश कर सकता है। लेकिन ज़्यादातर लोग जो गूगल में रहते हैं वही ये गूगल डूडल बनाते हैं और वहीं के लोगों का अथॉरिटी, क्रेडिट वगैरह सब मिलता है। जब आप गूगल के पेज के ऊपर ये डूडल्स देखते हो तो आपको माउस होवर करते ही जिस रीज़न से, जिस जिस पर्टिकुलर रीज़न को वो गूगल डूडल रिप्रेजेंट करता है उसके बारे में पता लग जाता है। वो क्लिकेबल होता है ज़्यादातर। जब आप उस पर क्लिक करते हो तो गूगल एक पेज पर ले जाता है और आपको बताता है कि भाई उस इवेंट के बारे में जिस वजह से वो डूडल उन्होंने बनाया उसके बारे में जानकारी देता है। वो डेट जब ख़त्म हो जाती है, वो दिन ख़त्म हो जाता है, तो वो डूडल वहाँ से हट जाता है। फिर नेक्स्ट डे कोई नया डूडल, या अगर कोई इवेंट नहीं है तो सिंपल कलरफुल लोगो। लेकिन ये जो मेहनत लगती है हर डूडल को बनाने में, ऐसा नहीं है कि अगर आपने आ, आप सिर्फ उसी दिन उसको देख सकते हो। तो गूगल की एक रिपोजिटरी है, एक, एक आर्काइव पेज है जहाँ पर उसने जितने भी डूडल अब तक बनाए हैं वो सारे के सारे लिस्ट कर रखे हैं, वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। और अगर आप इंटरेस्टेड हो इस तरीके के डूडल्स डिज़ाइन बनाने में तो obviously you will be interested in going through this page, क्योंकि इस पेज में ना आपको वो सारे के सारे डूडल्स दिखेंगे बल्कि जो उनके पीछे के रीजंस हैं वो सारे रीजंस भी दिखेंगे। तो इससे आपको पता लगता है कि हाँ भाई किस रीज़न के पीछे इन्होंने कैसा डूडल बनाया, कैसे कलर्स यूज़ किए, कैसे एनिमेशंस यूज़ किए। उसी हिसाब से आपको भी एक इंस्पिरेशन मिलती है अगर आप ऐसा ही डूडल या कोई ऐसा ही डिज़ाइन प्रोडक्ट बनाना चाहते हो तो। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक भी और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। इस तरीके के जानकारी वाले वीडियोज़ मैं jawabi baba चैनल पर बनाता रहता हूँ। I will see you in the next one. Thank you.